हेलो बच्चों, आज का हमारा विषय है वर्णमाला। हिंदी वर्णमाला में हम पहले स्वर के बारे में पढ़ रहे हैं। पहला स्वर होता है अ, फिर आता है आ, फिर ई और फिर ई। आज हम उसके आगे के स्वरों के बारे में पढ़ेंगे, जो कि है उ, ऊ और री। स्वर मात्राओं के लिए इस्तेमाल की जाती हैं। व्यंजनों के साथ जो मात्राएं लगती हैं वो स्वरों की बनी होती हैं। पहले हम सीखते हैं स्वरों का उच्चारण। ये है छोटा उ, इसका उच्चारण होता है उ। छोटा उ, उ। ये है छोटा उ, उ। फिर आता है बड़ा उ। बड़ा उ का उच्चारण लंबा होता है उ। कैसा होता है? लंबा उ। फिर हमारा स्वर है री। री से ऋषि। उ, उ, फिर री। आइए इन तीनों स्वर को समझते हैं एक वीडियो के साथ। ये है हमारा उ। उ से उपहार, उल्लू और उस्तरा। फिर है बड़ा उ, ऊन, उदबिलाव और ऊंट। फिर आता है री। री से ऋषि, री से ऋषभ और री से ऋग्वेद। देखा बच्चों आपने कितनी सारी चीजें होती हैं स्वरों से। आइए एक बार और देखते हैं और समझते हैं। पहला है हमारा उ। उ से उपहार, ये छोटा उ है, उपहार। फिर आता है बड़ा उ। बड़े उ से ऊन, बड़े उ से ऊन। फिर है री। री से ऋषि, री से ऋषि। आज के लिए बच्चों इतना ही। मैं आशा करती हूँ कि आप सभी को उ, ऊ और री समझ आया होगा।